So hi this is Prabhat Ranjan, स्वागत करता हूं Kisse Admission Ke YouTube video series में एक नए वीडियो में। Is sports facility important in engineering colleges. कई बार हम देखते हैं, लाइक अगर आप कहीं भी रिव्यू पढ़ रहे हो ऑनलाइन तो स्टूडेंट्स कई बार ओवरऑल कैंपस इंफ्रास्ट्रक्चर और sports facility के बारे में कई बार बोलते हैं। Sports facility बढ़िया तो खुश रहते हैं, नहीं तो फिर थोड़ी बहुत शिकायतें दर्शाते हैं। और अक्सर जितने भी मेरे engineering college रिव्यू वीडियो देखो, सब में मैंने ऑलमोस्ट sports facility को कवर करने की जरूर से जरूर कोशिश की है। तो क्या sports facility इतना बड़ा फैक्टर होता है किसी भी college को जज करने के लिए, खासकर engineering college के लिए, कि sports facility से भी हम college को जज करें या फिर ना करें? तो देखिए, डिपेंड करता है आप एक college में ढूंढ क्या रहे हो। Sports facility कहां पर important बनती है। सबसे पहली बात, sports facility का मतलब क्या है कि sports के लिए आपके कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड होंगे, क्रिकेट ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंड बहुत ज्यादा डाइवर्स है, मतलब नॉर्मल भी है तो चलिए वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन, ये सारे फैसिलिटीज तो होंगे ही होंगे। इसके साथ अगर बहुत ज्यादा डाइवर्स है तो आपके बिलियर्ड्स भी होते हैं बहुत सारे colleges में, आपके हॉकी, बहुत सारी चीजें होती हैं। कई बार स्विमिंग पूल भी हमें देखने को मिलता है, एथलेटिक्स ग्राउंड भी देखने को मिलते हैं, रनिंग ट्रैक्स भी देखने को मिलते हैं, तो ये सारी चीजें भी होती हैं। तो colleges इन पर इतना खर्चा क्यों कर रहा है? क्योंकि अगर बड़े-बड़े colleges में चले जाएं तो इनका जितना sports facility के लिए एरिया और ऑक्यूपाइड होता है, उतने एरिया में कई बार हो सकता है कि बहुत सारे private engineering college खुद के खुद आ जाएं। तो इतना ज्यादा ध्यान क्यों दिया जा रहा है इंस्टीट्यूट की तरफ से भी और स्टूडेंट की तरफ से भी? तो इसका सिंपल सा रीजन यह है कि जब हम एक engineering college में जाते हैं तो देख रहे हो फीस स्ट्रक्चर काफी ज्यादा है। इसका फीस स्ट्रक्चर इतना ज्यादा होने का रीजन सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई नहीं है। पढ़ाई तो आप यूट्यूब से भी कर सकते हो, पढ़ाई हो गया, फिर रिसर्च हो गया, चलिए ठीक है, लैब्स हो गए। ये कई बार अगर सीखने के पर्पज से ही जाएं तो हम चाहें तो यूट्यूब से भी कर सकते हैं, बहुत सारे आपके ऑनलाइन कोर्सेज प्रोग्राम्स भी आते हैं और वोकेशनल ट्रेनिंग आपको किसी एक सेक्टर में किसी कंपनी में भी दिलवा दे। तो colleges में इतने महंगे महंगे फी देने का क्या मतलब है? तो खासकर अगर engineering college की बात करें तो हम सुनते हैं कि engineering college के स्टूडेंट्स engineering के अलावा भी बहुत सारे चीजों में एक्सपर्टीज रखते हैं। हर कोई किसी ना किसी फील्ड में कुछ ना कुछ एक्सप्लोर कर रहा होता है। कई बार हम देखते हैं IIT, NIT, बड़े-बड़े colleges या फिर मतलब नॉर्मल colleges से भी कई बार स्टूडेंट Sports लेवल पर नेशनली इंटरनेशनली रिप्रेजेंट करके आते हैं। फिर अगर बात कर ले टेक्निकल एंड कल्चरल एस्पेक्ट से भी, तो बहुत सारे हम देखते हैं आज की डेट में एक्टर्स हैं जो कि आपके किसी ना किसी IIT से या फिर टॉप engineering college से पास आउट हो। तो देखते हैं बहुत सारे डोमेन्स में, इवन अगर बात कर ले बिजनेस के फील्ड्स में भी, तो बिजनेस के फील्ड में भी अगर हम बात कर ले तो बहुत ज्यादा आप किसी मेडिकल स्टूडेंट को नहीं देखोगे, किसी कॉमर्स के स्टूडेंट को इतना ज्यादा नहीं देखोगे जितना स्टार्टअप कल्चर, बिजनेस कल्चर आपको एक engineering college में या फिर आईआईएम में देखने को मिलेगा। इवन अगर हम आईआईएम की भी बात कर ले तो बहुत ज्यादा आपके स्टूडेंट्स IIT हो गया, NIT हो गया, फिर engineering college से भी जा रहे होते हैं। तो देखा जाए तो engineering college में एक तरीके से स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा डाइवर्सिफाई करने की कोशिश की जाती है कि आपको अगर किसी भी एक पर्टिकुलर फील्ड में इंटरेस्ट है तो हम आपको bestest of the best facility, जितनी ज्यादा सारी चीजें आपको चाहिए सब कुछ प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं।
बात कर ले अगर गेट की प्रिपरेशन के हिसाब से भी, तो कई सारे इंस्टीट्यूट्स का कोचिंग के साथ टाइप होता है, बहुत सारे colleges का टाइप होता है कि हमारे स्टूडेंट्स को आप फ्री में कोचिंग दो या फिर सस्ते रेट पे, सब्सिडाइज्ड रेट पर आप कोचिंग दो। इसी के साथ अगर बात कर ले टेक्निकल एंड कल्चरल एस्पेक्ट से भी, तो बहुत सारे आप टेक्निकल एंड कल्चरल क्लब्स देखते होंगे, बहुत सारे इवेंट्स देखते होंगे जो कि हमारे engineering colleges में एक्सक्लूसिवली ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। ऑफकोर्स बाकी सारे कॉमर्स वाले भी कुछ colleges में होते हैं, बहुत सारे आपके मेडिकल colleges में भी होते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं होते जितना आपको engineering college में देखने को मिलेगा। एक engineering college का कल्चर होता है technical and cultural clubs, technical and cultural fest, sports भी इसी का एक पार्ट है। मतलब अगर हम बात कर ले तीन मेजर चीजें आपके को करिकुलर एक्टिविटीज में, तो टेक्निकल, कल्चरल और Sports, ये तीन चीजें होती है काफी ज्यादा बड़े लेवल पर आपके किसी भी engineering college में। तो इन तीन लेवल पर आपको ट्रेनिंग दिया जाता है। कई बार कुछ इंस्टीट्यूट्स मैंने ऐसे देखे हैं जो Sports को कंपलसरी रखते हैं, आपको किसी ना किसी एक Sports एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना जरूरी है। बहुत ज्यादा colleges में नहीं है, लेकिन कुछ colleges में मैंने देखे हैं। इसी के साथ अगर हम बात कर ले कि Sports पे इतना ध्यान दिया जाता है, क्योंकि कई बार स्टूडेंट Sports करते करते ही अपने इंस्टीट्यूट को इंटरनेशनली भी रिप्रेजेंट करके आए हुए हैं। IIT NIT से मैं बात कर रहा हूं। ऑफकोर्स छोटे colleges से भी होते हैं, लेकिन छोटे colleges में इतनी ज्यादा sports फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं की जाती है जितना कि हमें किसी भी एक IIT, NIT, GFTI, कुछ GFTI की बात कर रहा हूं, हर GFTI की नहीं, आपके कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हो गए, top private and government colleges हो गए, इनमें हमें कुछ ज्यादा चीजें देखने को मिलती है। तो ज्यादा फैसिलिटीज है, स्टूडेंट ज्यादा प्रैक्टिस कर पाते हैं, तो ज्यादा उन्हें रिप्रेजेंट करने का मौका भी मिलता है। तो इस प्रकार से हमारे लिए Sports फैसिलिटीज important बन जाते हैं। और देखिए बहुत बार पढ़ाई की थकान में थोड़ा Sports facility है तो थोड़ा बहुत, जिन्हें बहुत ज्यादा सीरियसली प्रैक्टिस नहीं करना तो थोड़ा बहुत घूमना फिरना भी हो गया, खेलना कूदना भी हो गया। और engineering colleges में आपको बहुत ज्यादा हॉस्टल फैसिलिटीज भी देखने को मिलेंगे। ऑफकोर्स दूसरे भी कोर्सेज में है, लेकिन आज के डेट में हम engineering की बात कर रहे हैं। जब भी मैं बोल रहा हूं कि engineering में है, इसका मतलब ये नहीं कि और किसी दूसरे कोर्स में नहीं होंगे, ऐसा नहीं कि मेडिकल में नहीं होंगे, ऐसा नहीं मैनेजमेंट में नहीं होंगे, लेकिन बात करो engineering के हिसाब से engineering में इतना क्यों है। तो देखिए हॉस्टल फैसिलिटीज है तो हॉस्टल का मतलब प्रॉपर घर देना। तो जब आप घर पे रहते हो तो सिर्फ तो ऐसा नहीं कि आप रूम पे पढ़ रहे होगे, हमें कुछ ना कुछ चीजें और भी एक्सप्लोर करनी होती है। अगर आप घर पे रहते हो, किसी सोसाइटी में रहते हो, बढ़िया जगह रहते हो, तो कुछ ना कुछ आपके सोसाइटी में, आपके मोहल्ले में कुछ ना कुछ इवेंट्स ऑर्गेनाइज होते हैं, कुछ ना कुछ फेस्टिवल्स ऑर्गेनाइज होते हैं। तो वो सारी चीजें भी हमें college में एक प्रॉपर घर का माहौल देने की कोशिश किया जाता है। खासकर अगर हम अच्छे college में जा रहे हैं, जैसे आप किसी अच्छे लोकेलिटी में रहते हो तो इवेंट्स ज्यादा होते हैं, Sports के इवेंट्स भी करवाए जाते हैं। उतने आप बढ़िया लोकेलिटी में नहीं रहते हो तो चीजें बस चल रही होती हैं। उसी प्रकार अगर छोटे college में जाते हैं तो चीजें बस चल रही होती हैं, बड़े college में जाते हैं तो चीजें अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज की जाती हैं।
वही अगर बात कर लें अगर हम Sports के मामले में भी, तो बस तो दिन भर रूम पे पड़े नहीं रहोगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो बस शौक से भी खेलते हैं, नेशनली इंटरनेशनली रिप्रेजेंट नहीं करना, बस खेलते हैं। घर का एक माहौल लेना हो तो हॉस्टल में भी आपको कुछ Sports फैसिलिटीज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो देखिए घर में देखिए तो सोसाइटी के अंदर भी कुछ, आपके मोहल्ले के अंदर भी कुछ Sports फील्ड्स होते हैं, लेकिन हर बार हर चीजें हम वहां प्रैक्टिस नहीं कर सकते। डेडिकेटेडली आपका एक Sports ग्राउंड भी होता है जिसमें बहुत ज्यादा सारी चीजें हों, तो वो आपको एक प्रॉपर माहौल दिया जाता है college के अंदर भी। जितने बढ़िया college में जाए उतनी बढ़िया फैसिलिटीज होने वाली हैं। और फीस स्ट्रक्चर भी देखो, इतना ज्यादा अगर आप महंगा फी ले रहे हो तो इसके बदले कुछ तो दे रहे हैं। बाकी सारे कोर्सेज में देखो इतना ज्यादा फी नहीं होता। ऑफकोर्स बाकी सारा मतलब मैं बार बार आप इसे आईआईएम मेडिकल जैसे college से कंपेयर मत करिए, क्योंकि ये सारे भी टॉप कॉलेजेस होते हैं। कुछ आपके डीयू के अंदर भी बहुत सारे टॉप कॉलेजेस हैं डिफरेंट कोर्सेज के भी। तो देखिए महंगे कॉलेजेस हैं, अच्छे कॉलेजेस हैं, टॉप के कॉलेजेस हैं, तो डीयू के अंदर भी चाहे आपका engineering हो या ना हो, मतलब ऑफकोर्स आज के डेट में engineering है, लेकिन पहले engineering नहीं हुआ करता था, लेकिन फिर भी फैसिलिटीज थी। तो कई बार फीस स्ट्रक्चर से भी होता है। तो यहां पर हमने देखा है कि फीस स्ट्रक्चर engineering का ज्यादा है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं। बट बहुत सारे private engineering college का, छोटे कॉलेजेस का एक ट्रेंड भी बन गया है कि जब बाकी सारे कॉलेजेस इतना ज्यादा फीस स्ट्रक्चर ले रहे तो हम भी फीस स्ट्रक्चर ज्यादा लेंगे, आगे आने वाले समय में इन्हें डेवलपमेंट पर्पज के लिए यूज करेंगे, लेकिन आज के डेट में उतना कुछ फैसिलिटीज हमें देखने को नहीं मिलता। तो ये सारी चीजें भी हमें जज करनी है, फीस स्ट्रक्चर के हिसाब से भी आपके फैसिलिटीज इंक्रीज होते हैं। कितना बढ़िया आपका एंट्रेंस एग्जाम में कुछ रैंक रहा है, उतना बढ़िया टॉप college आपको मिल रहा है, तो गवर्नमेंट एड्स फंड से भी उतनी सारी चीजें बनाई जाती है। तो ये सारी चीजों पे भी जज करिए Sports फैसिलिटीज है या नहीं है। Sports फैसिलिटीज होंगी तो आपका Sports मीट, Sports इवेंट भी ऑर्गेनाइज होगा और उतने बड़े लेवल पे ऑर्गेनाइज होगा। तो आपके लिए साल में जब एक Sports इवेंट ऑर्गेनाइज होता है बड़े लेवल वाला, छोटे वाले तो कभी कभार बहुत सारे कॉलेजेस में रेगुलर बेसिस पर होते हैं, तो आपके लिए भी घूमने फिरने का एक माहौल बन जाता है, कभी ना किसी किसी इवेंट में पार्टिसिपेट ही कर लिए, तो ये सारी चीजें हमें देखने को मिल जा रही थी। इसलिए Sports आपका facility important हो जाता है। अब जिन स्टूडेंट्स को बिल्कुल ही Sports facility से इंटरेस्ट नहीं है, बहुत ज्यादा मतलब चाहिए कि मैं तो बस जाऊंगा कोडिंग कोडिंग करूंगा, या फिर अगर मैकेनिकल से हूं या फिर इलेक्ट्रिकल से हूं, गेट की प्रिपरेशन करूंगा, अपना प्लेसमेंट प्रिपरेशन करूंगा, या फिर किसी मुझे गवर्नमेंट एग्जाम का ही प्रिपरेशन करना है, या फिर मुझे किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन करना है, रिसर्च ही करना है, जो भी सारी चीजें करनी है, तो इसी में अगर आपको बिजी रहना है, पहले से ही सोच कर रखे हुए हो, तब हो सकता है Sports facility आपके लिए important नहीं हो, लेकिन थोड़ा सा जज कर लीजिए, क्योंकि कई बार होता है हमने आज कुछ और सोचा और college में जाने के बाद हमें बहुत ही एक अलग माहौल देखने को मिलता है, तो हो सकता है उस समय थॉट प्रोसेस चेंज हो जाए। तो ट्राई करिए जिस एस्पेक्ट से भी जितना बढ़िया से बढ़िया college मिल पा रहा है, और खासकर अगर महंगा फी ले रहे हैं, बढ़िया आपका रैंक आया है एग्जाम में, तो ट्राई करिए कि कहीं ना कहीं पे तो कम से कम कुछ ना कुछ बेस्ट चीजें मिल रही हूं।
कम से कम रिसर्च के लिए जाना है तो रिसर्च ही बेस्ट मिल जाए, कम से कम अगर मुझे प्लेसमेंट के लिए जाना है तो प्लेसमेंट ही बढ़िया मिल जाए। लेकिन अगर मुझे ऑन एंड एवरेज सब कुछ बढ़िया चाहिए तो Sports facility को भी इंक्लूड करिए। हो सकता है आगे आने वाले समय में आपके अंदर कोई हिडन टैलेंट हो और उन sports ग्राउंड पे आपका कोई टैलेंट निखर कर आ जाए, आप कुछ एक टैलेंट पहचान लो और आप ही नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट कराओ। तो ये ज्यादा सारी चीजें हमें बहुत ज्यादा हमें देखने को मिलती है एक engineering college में भी। तो आज के तो इस वीडियो में इतना ही। अब जो भी स्टूडेंट किसी engineering college से इस वीडियो को देख रहे हैं, आपके college में क्या कुछ स्थिति है Sports facility को लेकर या फिर किसी भी इस प्रकार के facility को लेकर, कमेंट सेक्शन में जरूर से जरूर लिखकर बताएं। और जो भी स्टूडेंट्स अभी एडमिशन लेने की सोच रहे हैं, अगर आपके कुछ और डाउट्स है कमेंट सेक्शन में लिखिए, अगर मुझे डाउट जेन्युइन लगता है तो उसके ऊपर भी वीडियो आ जा रहा होगा। ओवरऑल मेरा इस साल का एक मिशन है कि जितना भी आपका engineering college admission related doubts हैं सबको पूरी तरीके से खत्म कर दिया जा सके, और अगर पूरी तरीके से खत्म ना हो पाए तो कम से कम कोशिश करता रहूं जब तक आपका एडमिशन सेशन खत्म ना हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोल कर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बात है, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye. Wish you all the best for future. Enjoy journey.